कि अभी एक जनसंख्या नियंतल का विधायक आया उत्रप्रदेश में वो विधायक में पढ़ रहा था उसमें लिखा अगर दो से ज़्यादा बच्चे हुए सरकारी नौकरियों में पाबंदी अगर दो से ज़्यादा बच्चे हुए सरकारी नोकरियों में प्राउननती से पाबंदी अगर दो से ज़्यादा बच्चे हुए जिला पंचायत का चुनाओं निलर सकते पीडीसी का चुनाओं निलर सकते ब्लाक प्रमुकी का चुनाओं निलर सकते नगरपालिका की चेर्मैनी का चुनाव नहीं रह सकते। ये कानून ना तो नरेंद मोदी जी के उपर लागू होगा, ना तो योगी आधितनाजी के उपर लागू होगा, ना तो खत्तर साब के उपर लागू होगा, ना भागवाजी के उपर लागू होगा, और मैं भी सौबाकिसाली हो ना के सिनाजी मेरे भी दो ही बच्चे है मेरे उपर भी आपका कानून लागू नहीं होगा अगर गलती से पास हो गया तो ये मेरे उपर भी लागू नहीं होगा मानेवार हम लोगों ने बच्पन से एक नारा पढ़ा छोटा परिवार सुखी परिवार परिवार छोटा हो सुखी हो सीमित हो इसका कोई भी व्यक्ति विरोध नहीं कर सकता बिलकुल परिवार छोटा होना चाहिए लेकिन जब अभी हमारे चर्चा में तोमर जी अभी जब बोल रहे थे तो उन्हें का कुछ रूढ़ी वादी लोग विरोध करते हैं उनको सहथ याद नहीं होगा मानिवर जब 1975 में इस देश में अमर्जनसी लागू हुई थी तो उस वक्त की जनसंग जो मौदूज़ा भारतियंता पार्टी बन गई है उसने तो नस्बंदी कानून का भी रोध किया दा मनिवर नस्बंदी कानून के खिलाब ये लोग खड़े हुथे ये इनका इतिहास है जेलों में गय थे जेल भराता है इन लोगों ने और जिस जो सरकार नस्बंदी लेके आई थी उस सरकार की नस्बंदी कर दी थी इन लोगों ने उस सरकार की नस्बंदी कर ली थी और बड़े चालाकी से बिलाए गया मान्य राकेसिनाजी के द्वारा ये कानून ना तो नरेंद मोदी जी के उपर लागू होगा ना तो योगी आदितनाजी के उपर लागू होगा ना तो खट्टर साहब के उपर लागू होगा ना भागवाजी के उपर लागू होगा और मैं भी सौबागे साली हो राके सिनाजी मेरे भी दो ही बच्चे हैं मेरे उपर भी आपका कानून लागू नहीं होगा अगर गलती से पास हो गया तो ये मेरे उपर भी लागू नहीं होगा लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं मानिवर कि अभी ये जंसंख्या नियंचल का विधैक आया उत्तरप्रदेश में वो विधैक में पढ़ रहा था उसमें लिखा अगर दो से ज़्यादा बच्चे हुए सरकारी नौकरियों में पाबंदी अगर दो से ज़्यादा बच्चे हुए सरकारी नौकरियों में प्राउननती से पाबंदी अगर दो से ज़्यादा बच्चे हुए जिला पंचायत का चुनाओ नहीं लड़ सकते बीडी सी का चुनाओ नहीं लड़ सकते ब्लाक प्रमुकी का चुनाओ नहीं लड़ सकते नगर पालिका की चेर मैनी का चुनाओ नहीं लड़ सकते क्यों भाई? सारी सुरुवात नीचे से करोगे एक कानून बनाए अगर आप बना रहे हैं तो आप लिखिए दो से ज़्यादा बच्चे होने वाला प्रधान मंतरी नहीं बन सकता दो से ज़्यादा बच्चे होने वाला सांसद नहीं बन सकता, दो से ज़्यादा बच्चे लेकिन होना चाहिए अब परिवार नहीं होगा तो आप ठके हारे दुनिया भर के तनाव से जब घर में पहुंसते हैं आपके छोटे-छोटे बच्चे जब हस के आप से मिलते हैं उससे आपका सारा तनाव दूर हो जाता है जब परिवार होता है तो आपको चिंता होती है बच्चे की फीस की आपको चिंता होती है नौजवान होने पर उसके रोजगार की आपको चिंता होती है बहती हुई बढ़ती हुई महंगाई की आपको चिंता होती है बेरोजगारी की या सिक्छा की स्वास्त की बेवस्ता की म परिवार का महत्व हम सब को समझने की आवश्यक्ता है मानिवर मैं यहां तक देखता हूँ ज्यादा लंबी बात नहीं करूंगा कि माफियाओं में भी एक अलिखित समझता होता है कि भाई हम लोग आपस में लड़ेंगे लेकिन एक दूसरे के परिवार को नहीं टच करेंग यानि माफिया भी परिवार के महत्व को समझता है लेकिन बहुत दुर्भागिपूर घटना होई पिछले दिनों मानिवर दो दिन पहले बहुत ही दुर्भागिपूर घटना होई और आप लोगों से हाँ जोड़कर निवेदन करना चाहता हूँ हम लोग राजनीती में है एक दूसरे से लड़े चुनाओ लड़े जीते हारे जो भी परिडाम आए कोई बात नहीं लड़िये यह आपका अधिकार है हमारा भी अधिकार है हम से लड़िये लेकिन अभी दो दिन पहले क्या हुआ दिल्ली के मुख्यमंत्री के परिवार पे हमला जहाँ पे उनके जब वहाँ हमला हो रहा था तो दौटी वह अपनी मा की तरफ गया उसने का मा पापा को बुलाओ पापा को बुलाओ गुंडे आगये उस बच्चे को नहीं पता था भारती जनता पार्टी के लोग भाजपा के एक सांसत के साथ आप पहुँच गये लड़ना है हम से कर रहे हैं की सबाट पर आप किस बाट पैसा कर रहे हैं किसबा प्रत्ता कर रहे हैं मैं खतम कर रहा हूं कस्मीयर ही पंडित मैं खतम कर रहा हूं पॉइंट के दुख में आप भी सामिल हैं हम भी सामिल हैं आप कहते हैं के सामिरी पंदितों के साथ जो कुछ हुआ to work लेकिन यह कंसा तरीका है मानिवार मैं पूछना चाहता हूं जो हिंसा का में सामिय पंडितों के साथ हुई वही लिए हिंसा आप अर्विंद केजरिवाल के रीवार के साथ मानेवार हम लोगों ने बच्पन से एक नारा पढ़ा छोटा परिवार सुखी परिवार परिवार छोटा हो सुखी हो सीमित हो इसका कोई भी व्यक्ति विरोध नहीं कर सकता बिलकुल परिवार छोटा होना चाहिए लेकिन जब अभी हमारे चर्चा में तोमर जी अभी जब बोल रहे थे तो उन्हें का कुछ रूड़ी वादी लोग विरोध करते हैं उनको सहथ याद नहीं होगा मानेवर जब 1975 में इस देश में अमर्जंसी लागू हुई थी तो उस वक्त की जनसंग जो मौदूजदा भारतियंता पार्टी बन गई है उसने तो नस्बंदी उनके खिलाब वे लोग खड़े हो थे ये इनका इतिहास है जेलों में गये थे जेल भराता है इन लोगों ने और जिस जो सरकार नस्बंदी लेके आई थी उस सरकार की नस्बंदी कर दी थी इन लोगों ने उस सरकार की नस्बंदी कर ली थी और बड़े चालाकी से भी ला न भागवाजी के उपर लागव होगा और 222 साली हूं रहा क्यसिंपना जी मेरे वीड़ो ही बच्चे यह मेरे ऊपर वी आपका नुन लागव Martin के अगर गलती द्या नीरह dai उन्हादे लेकिन दया चाहिते हूं नोकरियों में प्रहुननती से पाबंदी अगर दो से ज़्यादा बच्चे हुए जिला पंचायत का चुनाओं नहीं लड़ सकते ब्लाक प्रमुकी का चुनाओं नहीं लड़ सकते नगर पालिका की चेर्माइनी का चुनाओं नहीं लड़ सकते क्यों भाई सारी सुर्वात नीचे से करोगे एक कानून बनाए अगर आप बना रहे हैं तो आप लिखिए दो से ज़्यादा बच्चे होने वाला प्रधान मंतरी नहीं बन सकता दो से ज़्यादा बच्चे होने वाला सांसद नहीं बन सकता दो से ज़्यादा बच्चे होने व मानिवर सीमित होना चाहिए लेकिन होना चाहिए अब परिवार नहीं होगा तो आप ठके हारे दुनिया भर के तनाव से जब घर में पहुंसते हैं आपके छोटे-छोटे बच्चे जब हसके आप से मिलते हैं उससे आपका सारा तनाव दूर हो जाता है जब परिवार होता है तो आपको चिंता होती है बच्चे की फीस की, आपको चिंता होती है नौजवान होने पर उसके रोजगार की, आपको चिंता होती है बहती हुई, बढ़ती हुई महंगाई की, आपको चिंता होती है बेरोजगारी की, एसिक्छा की, स्वास्त की, बेवस्ता की मनवर, इसलिए माफियाओं में भी एक अलिखित समझवता होता है कि भाई हम लोग आपस में लड़ेंगे लेकिन एक दूसरे के परिवार को नहीं टच करेंगे यानि माफिया भी परिवार के महत्त को समझता है लेकिन बहुत दुर्भागिपूर घटना हुई पिछले दिनों मानुवर दो दिन पहले बहुत ही दुर्भागिपूर घटना हुई और आप लोगों से हाँ जोड़कर निवेदन करना चाहता हूँ हम लोग राजनीती में हैं एक दूसरे से लड़े चुनाओ लड़े जीते हारे जो भी परिडाम आए कोई बात नहीं लड़िये यह आपका अधिकार है हमारा भी अधिकार है हम से लड़िये लेकिन अभी दो दिन पहले क्या हुआ दिल्ली के मुख्यमंत्री के परिवार प अपनी मा की तरफ गया उसने का मा पापा को बुलाओ पापा को बुलाओ गुंडे आ गए गुंडे आ गए उस बच्चे को नहीं पता था भारती जनता पाटी के लोग भाजपा के एक सांसत के साथ वहाँ पहुँच गये लड़ना है हमसे लड़ो एक हमला कर रहे हैं अपनितों के दुख में हम सब सामिले कस्मीरी पंडितों के दुख में आप भी सामिल हम भी सामिले आप कहते हैं कस्मीरी पंडितों के साथ जो कुछ हुआ नहीं हुआ उनके साथ हिंसा हुई उनकी हत्या हुई अत्याचार हुआ लेकिन ये कौन सा तरीका है मानिवर मैं पूछना चाहता हूँ जो हिंसा कस्मीरी पंडितों के साथ हुई वह हिंसा आप अर्व